कहिए कैसे हैं आप? देखिए, मैरिड लेडीज़ के, चाहे वो न्यूली मैरिड हो, चाहे शादी को 10 साल हुए हो, चाहे 10 साल से भी ज़्यादा हो गए हो, अक्सर एक कमेंट यूट्यूब पर बहुत फ्रीक्वेंटली आता है, बहुत फ्रीक्वेंटली आता है, और वो ये कि हस्बैंड मेरी रिस्पेक्ट ही नहीं करते, मुझे कुछ समझते ही नहीं है। तो बहुत दुख होता है भाई, मैं इतना ख्याल रखती हूँ, मैं इतनी केयर करती हूँ, पर इस तरह से जब मिलता है तो अच्छा नहीं लगता, मैं क्या करूँ? तो देखिए, इस बात के ना रीजंस तो बहुत सारे हो सकते हैं कि क्यों नहीं रिस्पेक्ट करते या आपको क्यों नहीं समझते, लेकिन एक बात मतलब बहुत मेन है इन सब में कि क्यों नहीं समझते, और वो मेन बात ये है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप ही उन्हें कुछ नहीं समझती। मैं थोड़ी सी कड़वी बात ज़रूर कह रही हूँ, लेकिन ये समझने वाली बात है। और अगर ये बात समझ आ गई ना, इन केस अगर कुछ ऐसी बात है और ये बात समझ आ गई और हमने इसको अप्लाई कर लिया कि हाँ ये ठीक है, तो हमारी ज़िंदगी, ये जो मैरिड लाइफ है ना, काफ़ी हद तक बेहतर बन सकती है। तो आज मैं सिर्फ और सिर्फ इसी बारे में बात करूंगी कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप ही उन्हें कुछ नहीं समझती। और ये कहने के लिए मैं आपको बता रही हूँ कुछ एग्जाम्पल्स। देखिए, ये चीज़ मैं ये नहीं कह रही कि आप जानबूझ के करती हैं, मतलब हो जाती है। कई बार क्या होता है कि हम हमें पता ही नहीं होता और वो चीज़ हो गई, और उससे क्या होता है कि प्रॉब्लम्स आनी शुरू हो जाती है, तो वो चीज़ हो ही ना ना। अब जैसे कि एक एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ कि एक वाइफ है और वो बहुत केयर करती है हस्बैंड की, बहुत ख्याल रखती है, मतलब हर एक चीज़ का, पसंद का, नापसंद का, सब कुछ बहुत अच्छे से ख्याल रखती है। वो बनाती भी है, जैसे मान लीजिए मैं खाने की बात करती हूँ, उनकी पसंद का वो खाना भी बनाती है। जैसे मान लीजिए हस्बैंड को कढ़ी पसंद है, वो बनाती है, मतलब रसोई में दो दो घंटे लग के खूब मेहनत करके बढ़िया सी कढ़ी बनाती है, पर हस्बैंड खाते नहीं है। क्यों नहीं खाते? वो इसलिए नहीं खाते कि जो वाइफ है वो खट्टी कढ़ी बनाती है, उनको कढ़ी पसंद है लेकिन खट्टी कढ़ी पसंद नहीं है। फिर क्या होता है, वो खाते नहीं है। देखिए, बातें बहुत बड़ी बड़ी नहीं है, छोटी छोटी बातें हैं, पर ये इशू बहुत बड़ा बन जाता है एक टाइम पे। फिर अब क्या है कि वाइफ ने तो इतना टाइम लगा के खाना बनाया, अच्छा हस्बैंड ने खाया नहीं, कोई और सब्जी है तो वो दे दो। अब उसको गुस्सा आ गया कि भाई ये क्या मतलब है, इतनी मेहनत से मैंने कढ़ी बनाई, कढ़ी आपकी फेवरेट है, अब ये भी पता है उसको कि इनको खट्टी कढ़ी नहीं पसंद, फिर भी वो ज़्यादा खट्टी, मतलब दही जब बिल्कुल खट्टी हो जाती है ना, उसकी कढ़ी बनाती है और वो उनको अच्छी नहीं लगती।
तो ये ये जो बात है ना कि भाई घर के सब लोगों को तो खट्टी कढ़ी पसंद है, क्या समझ रही है वो, वो क्या सोच रख रही है कि सबको खट्टी कढ़ी पसंद है इसलिए मैं बना रही हूँ। तो यही तो मैं बोल रही हूँ कि आप उनको कुछ नहीं समझती। अगर आप उनकी पसंद नापसंद को जानती हैं, आपको ये भी पता है कि उनको खट्टी कढ़ी पसंद नहीं है, तो आप मत बनाइए। और रही बात कि घर के सभी फैमिली मेंबर्स को खट्टी कढ़ी पसंद है, तो उसमें दिक्कत क्या है? आप दो जगह बना लीजिए ना, सब खुश रहेंगे। जब किचन में खड़ी हैं, दो घंटे से खड़ी हैं, मेहनत कर रही हैं, तो दो अलग अलग कढ़ी बना लीजिए, कोई प्रॉब्लम है? यही बात तो समझने वाली है जो कि समझती नहीं है। और एग्जाम्पल देती हूँ, जैसे कि मान लीजिए सुबह चले जाते हैं नौ बजे ऑफिस, ठीक है, शाम को छः सात बजे तक लौटते हैं, बिल्कुल थके हारे। अच्छा, उनको ये हमेशा से ही होता है कि जब मैं ऑफिस से आऊँ मुझे थोड़ा सा स्पेस चाहिए, मतलब पंद्रह बीस मिनट थोड़ा सा मैं फ्रेश हो जाऊँ, थोड़ा लेट लूँ, थोड़ा चाय पी लूँ, उसके बाद मैं खूब बातें भी करूँगा, मतलब सारे पूछूंगा भी क्या रहा घर का। मतलब अभी उनको ये है कि उनको स्पेस चाहिए ऑफिस से आते ही, लेकिन नहीं जी, आते ही जैसे बच्चों की शिकायतों का पिटारा लेके बैठ गई कि कहना नहीं मानते हैं, पढ़ते नहीं है, कितनी बार मना कर दिया मोबाइल मत करो। अच्छा, इवन बच्चे उनके सामने आ भी जाते हैं, हस्बैंड जब ऑफिस से आए उसी समय बच्चे आ गए, उनको दो चार लगा भी देती हैं और फिर वो रोने लग गए, फिर चिल्ला रही हैं, गुस्सा कर रही हैं। या फिर मदर इन लॉ, अगर जॉइंट फैमिली है, मदर इन लॉ की बुराइयां करनी शुरू कर दी, नंद ने मेरे को क्या बोला, ये बुराइयां करनी शुरू कर दी। तो जब ये है कि भाई अभी आए हैं, उनको थोड़ी देर स्पेस दे दो, तो अरे ऑफिस से तो आए हैं, ऑफिस में ऐसा क्या काम होता है, बैठ के कर, काम ही तो करना होता है। मतलब ये सोच समझती नहीं है ना उनको कुछ, ना उनको कुछ समझती ना उनके काम को, बस जो हूं ना मैं, मैं ही हूं, मेरी सुनो। तो ये चीज गलत है ना। देखिए इस तरह से करेंगे आप। एक बात बताइए मुझे, देखिए दिल पे हाथ रख के बताइएगा, जैसे मान लीजिए आप काम करती हैं ऑफिस में, सुबह चली जाती हैं आठ नौ बजे और शाम को छः सात बजे लौटती हैं, लौटते ही बच्चे आपके ऊपर चढ़ जाए या मदर इन लॉ कोई काम आपको बता दे तुमने ये नहीं किया, ये करो, इस तरह से नहीं हुआ है, तो आप क्या, आपको क्या गुस्सा नहीं आएगा? अरे अभी तो आई हूँ, दस मिनट तो बैठने दो मुझे, नहीं कहेंगी क्या आप? यही चीज़ उनके साथ है। प्रॉब्लम क्या है समझिए तो, सौ तरह के काम होते हैं, सौ तरह की टेंशन्स होती हैं, थोड़ा सा अगर वो स्पेस ही तो चाह रहे हैं, वो हमेशा के लिए थोड़ा ना चाह रहे हैं। भाई ऑफिस से आने के आधा घंटे बाद तक कुछ मत कीजिए ना शिकायतें, मतलब पिन ड्रॉप साइलेंस रखिए घर पे, क्या दिक्कत है?
उसके बाद जब रिलैक्स हो जाएंगे तब कीजिए बात, कोई प्रॉब्लम है क्या? नहीं, नहीं समझती। ये बहुत फैमिलीज का हाल मैंने देखा है। और ये जो मैं बता रही हूँ ना यूट्यूब पे, जब मैं पूछती हूँ ना उनसे, ये आज वीडियो बनाने की जरूरत ही इसलिए पड़ी है कि जब मैं पूछती हूँ फिर वो बताती हैं तो ये प्रॉब्लम्स बताती हैं। अब दिक्कत क्या है उनको स्पेस देने में? या एक और एग्जाम्पल बताती हूँ, घर के छोटे मोटे काम हैं, हस्बैंड ने हेल्प करा दी। जैसे मान लीजिए हस्बैंड घर पे है, गैस सिलेंडर खत्म हो गया तो हस्बैंड ने कहा मैं लगा देता हूँ, उन्होंने लगा दिया। घर पर बल्ब था, फ्यूज हो गया, हस्बैंड ने कहा कोई दिक्कत नहीं है, स्टूल पे चढ़े और बल्ब चेंज कर दिया, हेल्प करा रहे हैं। या ऑफिस से ही फोन आ गया कि आज डिनर मत बनाना, हम बाहर चलेंगे, या आज हम मूवी देखने चलेंगे, उसके बाद हम डिनर खा के घर आएंगे, मतलब कुछ मत बनाना घर पे। अच्छा क्या बात है आज, मतलब अगर घर के काम करा रहे हैं आज तो बड़े मेहरबान हो रहे हो, आज क्या ऐसी बात हो गई। या जैसे ऑफिस में तो कोई ना कोई तो बात होगी, वो शक का कीड़ा है ना, वो कुल बुलाने लगता है कि क्या वजह है, मतलब क्यों लेके जा रहे हैं, आज क्यों लेके जा रहे हैं। अच्छा मान लीजिए होटल में हस्बैंड के कोई नोन मिल गए या कोई कुलीग मिल गई जो ऑफिस में उनके साथ काम करती है, फिर तो और ज्यादा गहरा शक हो जाता है, इसलिए इसलिए लेके आए हैं। मतलब वो जो केयर कर रहे हैं, वो जो आपको मतलब खुश रखना चाह रहे हैं, उसकी तो कोई वैल्यू नहीं समझ रही ना भाई, अपने हिसाब से कि भाई आज क्या वजह हो गई। भाई उन्होंने अगर घर के काम कराए, अगर वो लेके जा रहे हैं बाहर घूमने लेके जा रहे हैं, तो कम से कम उनको अप्रिशिएट कीजिए कि बहुत अच्छी बात है, आप कितने अच्छे हो, आप कितना ख्याल रखते हो। वो तो मतलब ही नहीं ना, क्यों कर रहे हैं। फिर दिमाग इस डायरेक्शन में घूमता है कि ऐसा क्यों हो रहा है आज, समझती नहीं है ना उनको कुछ। और ये सब आ, मैं ये नहीं कह रही कि जानबूझ के, अनइंटेंशनली हो रहा है, मतलब जानबूझ के नहीं हो रहा है, गलती से हो रहा है, ये ही नहीं होना चाहिए। आज मैं सिर्फ एक ही बात को लेके बैठी हूँ जो कि होती है, जो कि हम कर जाती हैं। अच्छा एक एग्जाम्पल और बताती हूँ। जैसे शादी से पहले जो आपका अपना घर था, वहाँ पर आपके जो पापा हैं वो बेटी बनाते थे, आपके पापा हैं वो सुबह डोलू लेके जाते थे और वो दूध लेके आते थे, मतलब ये रूटीन थी बचपन से, यही आपने देखा। अच्छा अब आप शादी होके आ गई, यहाँ जो ससुराल है यहाँ पे ऐसा नहीं होता, यहाँ पे अलग माहौल है। तो अब आप क्या कर रही हैं, क्या सोच रख रही हैं, मतलब बार बार कंपैरिजन करती है, मेरे पापा तो सुबह उठ के बेटी बनाते थे, आप तो ये भी नहीं करते, मेरे पापा तो सुबह उठ के दूध लेके आते थे, आप तो नहीं लेके आते, या मेरे जीजा जी तो ऐसे करते थे, आप नहीं करते। या फिर अगर ऐसा नहीं है तो पड़ोस में देख रही हैं कि एक जो पड़ोसन है उनके जो वाइफ है वो तो कपड़े धोती है और हस्बैंड कपड़े सुखाते हैं, भाई वो तो ऐसा काम करते हैं, आप तो ये नहीं करते। तो हर एक की अलग अलग नेचर होती है, ये कंपैरिजन कहाँ से आ गया? ये तो बिल्कुल ही गलत बात है कि वो ऐसा करते थे, आप ऐसा नहीं करते।
आप मुझे एक बात बताइए, मैं फिर एक बात आपसे ये जानना चाहती हूँ कि मान लीजिए ये जो आप कंपैरिजन करती है ना, मेरे पापा ऐसे करते थे या मेरे जीजा जी ऐसे करते थे, मतलब आप ये बताइए कि हस्बैंड अगर आपको पड़ोसन का एग्जाम्पल दें कि देखो पड़ोसन ने खुद को कितना मेंटेन करके रखा हुआ है, उसकी फिगर कितनी अच्छी है, तो क्या कहेंगी आप? या फिर जो मेरी मम्मी है, हस्बैंड ये कह रहे हैं जो मेरी मम्मी है वो घर को कितना अच्छी तरह मेंटेन करके चलती थी, वो बचत भी करती थी और सबकी ज़रूरतें भी पूरी करती थी, ध्यान भी रखती थी, मतलब तुम उनसे क्यों नहीं सीख लेती? वो इस तरह से कंपेयर करें, अच्छा लगेगा आपको? मिर्ची सी लग जाएगी आपको, बहुत बहुत गुस्सा आएगा कि क्या है ये कंपैरिजन क्यों करते हो, तो आप क्यों कर रही है? उनकी फीलिंग्स को समझिए ना आप कि वो किस तरह की हैं, उनकी नेचर किस तरह की है, कंपैरिजन करके क्या मिलेगा? बहुत गलत बात करती हैं। देखो जाने अनजाने अगर हो जाती है तो हम इसको ठीक कर सकते हैं, जानबूझ के करती है ना फिर ये नुकसानदेह हो सकता है आपकी आगे की फैमिली लाइफ के लिए। अगर इस तरह की चीज़ें हो रही है तो ज़रूरी है कि हम अभी से सुधार लें। अब एक एग्जाम्पल और बताती हूँ। जैसे मान लीजिए कि शादी के बाद बहुत सारा आप दहेज लेके आई हैं, है ना, बहुत मतलब जो रिक्वायरमेंट थी, पैसा भी खूब खर्च हुआ शादी पे और दहेज भी खूब सारा लेके आई हैं। अच्छा, या फिर आपकी जॉब बहुत अच्छी है, जहाँ काम कर रही हैं नौकरी बहुत अच्छी है, या फिर आपके जो पेरेंट्स हैं उन वो बहुत अच्छी पोस्ट पे हैं, तो उनका घमंड कि मेरे पापा जैसे मान लीजिए या तो पॉलिटिशियन है या पुलिस डिपार्टमेंट में बहुत अच्छे हैं, या जो भी मान के चलिए कि बहुत अच्छी उनकी पोस्ट है, बहुत अच्छी दोनों जॉब कर रहे हैं, तो वो कि मेरे पापा ऐसे, मेरी मम्मी ये, मतलब जो ईगो आ जाती है ना अपने अंदर कि आ, वो देखो कितने अच्छे, या मैं तो देखो कितना दहेज लाई हूँ, मैं किसी से क्यों दबूं। मतलब घर से भी उसको थोड़ा सा पंपिंग करके भेजा जाता है कि भाई देखो तुम खूब पैसा लेके आई हो, आराम से रहना, कोई दिक्कत ना हो, है ना, और कोई दिक्कत होगी तो मुझे तुरंत बताना, मतलब इस तरह की बातें होती हैं। और फिर वो कन्वे भी हो जाती है, भाई ऐसे कहा तो कई बार मैं में रूड भी हो जाती है बहुत ज़्यादा, मतलब मिसबिहेव कर जाती हैं और बहुत बुरी तरह बोल जाती हैं। होता है ना ये, मतलब ध्यान नहीं रखती कि मैं किससे बात कर रही हूँ, पर क्योंकि मैं तो बहुत पैसा लेके आई हूँ, आपकी हिम्मत कैसी हुई, आप तो बोल ही नहीं सकते मेरे आगे, या मैं कमाती हूँ, मैं अपने पैरों पे खड़ी हूँ, मेरे को कोई परवाह नहीं है, मैं छोड़ भी सकती हूँ। मतलब बार बार इस तरह की धमकी देना ये किस लिए? क्योंकि कुछ समझती नहीं है। आपको पता है अब शादी हो गई है, अब वो बात नहीं है कि आप अलग वो अलग। देखिए एक बहुत खूबसूरत सी बात है कि जो बात हम में है वो ना तुम में है ना मुझ में है, मतलब अब हमने मिलके घर को चलाना है, मैं कहाँ से आ गया इसमें? और जहां मैं आ गया ना वहां से तो प्यार और विश्वास सब खिसक लेता है चुपचाप ही।
तो ये चीज़ निकाल दीजिए कि मैं ये मतलब मेरे मम्मी पापा या मेरे पास इतना पैसा या मैं इतना, ये चीज़ें नहीं चलेंगी। अब हमें मिल के रहना है, एक साथ रहना है और वो भी खुशी खुशी रहना है। ये जो मैंने आपको कुछ एक एग्जाम्पल्स बताए हैं ना, इनको बताने का सिर्फ इतना ही मतलब है कि इन केस अगर इस तरह की बातें हम कर रही हैं जाने अनजाने से, तो इसको मत कीजिए। मुझे लगता है कि ये बात सुन के ना आप में से बहुत लेडीज़ के मन में ये चीज़ आ रही होगी, तो क्या सारी गलती लेडीज़ की होती है, मतलब हस्बैंड लोग तो बहुत अच्छे होते हैं क्या, मतलब इस तरह की फीलिंग आ रही होगी। तो ऐसी बात नहीं है, गलती वहाँ भी होती है, ज़रूर होती होगी, गलतियाँ तो सबसे ही होती है ना, ज़रूर होती होगी। पर प्रॉब्लम पता है क्या है, हम ना हम सिर्फ अपनी गलती नहीं देखते, हम हमेशा सामने वाले को ही देखते हैं, उसकी गलती है, उसने ऐसा कहा, वो ऐसा, रिस्पेक्ट वो नहीं कर रहा, मुझसे ढंग से बात वो नहीं कर रहा, मुझे वो कुछ नहीं समझ रहा। अपने अंदर भी तो झांक के देखिए ना, कहीं मेरे में तो कोई कमी नहीं है, कहीं मैं तो ऐसा नहीं कर रही। तो अगर है तो खुद को बेहतर बनाए। और लग रहा है नहीं नहीं मैं तो बिल्कुल परफेक्ट हूँ, एक पॉइंट भी नहीं है ऐसा जो मैं ऐसा करती हूँ, मैं तो बहुत केयर करती हूँ, मैं तो बहुत ख्याल रखती हूँ, फिर उसके अलग तरीके हैं, फिर आपको उनसे खुल के बात करनी पड़ेगी, रीज़न जानना पड़ेगा कि भाई क्या वजह है, आप इस तरह से क्यों करते हैं मेरे साथ। पर जहाँ तक मुझे समझ आती है ना, हमें एक बार अपने अंदर तो झांक के देखना चाहिए ना, कहीं मेरी गलती तो नहीं है, कहीं ये सब मेरी वजह से तो नहीं हो रहा। खुद को ठीक कर लीजिए, जिंदगी बेहतर हो जाएगी। और ये चीज़ मैं एक्सपीरियंस से कह रही हूँ, जैसे जब मैं और लेडीज़ से ये बात करती हूँ, मैं जो स्टार्टिंग में बताया है कि जैसे कमेंट्स आते हैं यूट्यूब पे बहुत सारे और फ्रीक्वेंटली आते हैं, जब मैं पर्सनली सबसे बात करती हूँ और रीज़न निकल के आता है ना, तो पता है वो क्या कहती हैं, बहुत बहुत thank you, मतलब हमें तो पता ही नहीं था इस बात का, अब बहुत अच्छा लगता है, अब मैरिड लाइफ बहुत खुशी खुशी निकल रही है, दिल को सुकून मिलता है मेरे। देखिए आप बहुत अच्छी हैं, बहुत केयरिंग हैं, नो डाउट, बहुत करती हैं, अपने से ऊपर होके करती हैं, पर थोड़ा सा अगर हम इस चीज़ का भी ध्यान रख लेना कि क्या जो मैं कर रही हूँ ओवर तो नहीं है, सब सही जा रहा है, मेरी तरफ से तो कोई कमी नहीं है ना, देखिएगा मैरिड लाइफ कितनी अच्छी हो जाएगी, आप सोच भी नहीं सकती इतनी अच्छी हो जाएगी। वैसे आप बताएं आप क्या सोचते हैं इस बारे में, आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। और हाँ, अगर आपने मेरा ये यूट्यूब वाला चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, और इसमें जो बेल का बटन है ना, ये भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, आपको लग रहा है कि हाँ किसी और के काम भी आ सकती है, तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक।